ये बताना, आखिरी बार तुमने यूट्यूब के सर्च बॉक्स में कब सर्च करा था? मुक्ति, बताना। तुम मुक्ति सर्च करते हो, तुम्हें पता है ना तुम क्या सर्च करते हो? हमें भी पता है। गूगल पे तुमने आखिरी बार कब सर्च करा था? सत्य, मोक्ष, निर्वाण, वेदांत, दर्शन कब करा था? और जब तुम इन्हें सर्च ही नहीं करते तो ये वीडियोस तुम्हारी रिकमेंडेशन में आएँगे कैसे? बताओ मुझे। किसी की भी रिकमेंडेशन में कैसे आएँगे? तो फिर इन वीडियोस को आगे बढ़ाने का तरीका क्या होता है? सिर्फ एक तरीका होता है, इन्हें प्रमोट करो। हमें इन्हें प्रमोट इसलिए करना पड़ रहा है क्योंकि ये समाज बहुत गिरा हुआ है। यहां इस वीडियो को प्रमोट ना करूं तो ये कब्र में गर्क होकर रह जाएगा, कोई इसे पूछने वाला नहीं होगा। जिस दिन तुम लोग इस लायक हो गए कि तुम्हें पता चल गया कि कौन सी सही बात है, कौन सा सही वीडियो है, उसको तुम अपने आप ही आगे बढ़ाना शुरू कर दो, उस दिन हमें प्रमोशन की जरूरत नहीं रहेगी। जब प्रमोशन की जरूरत नहीं रहेगी तो donation की भी नहीं रहेगी बाबा। पर आज donation की जरूरत है और जितनी हमें चाहिए उसकी एक बटा दस भी नहीं आती है। यहां पर लोगों की तनख्वाहें काट काट करके और खर्चे काट काट करके ये वीडियो तुम लोगों तक पहुंचाए जाते हैं।
नमस्ते आचार्य जी। अ, मैं आपको पिछले एक साल से सुन रहा हूँ। अ, मैंने एक अपनी फ्रेंड के बर्थडे पर आपकी एक पुस्तक उसको भेंट करी थी रिगार्डिंग विमेन एम्पावरमेंट। तो मैंने उससे कुछ दिन बाद पूछा कि तुमने क्या मतलब सीखा, क्या तुम्हें सही लगा? तो उसने जस्ट आंसर दिया कि इस मैंने एक दो दो तीन चैप्टर पढ़े होंगे और इस सीम्स लाइक अ प्रोपेगेंडा, जैसे आचार्य जी एक बात को थोपना चाहते हैं कि तुम बॉडी नहीं हो, तुम सोल हो, तुम ये हो, तुम वे हो। तो मैं उसी के शब्द में पूछना चाहूँगा, क्या आचार्य प्रशांत की संस्था एक प्रोपेगेंडा है?
ये अभी तक पता नहीं चला था तुम्हें, मेरे ही मुंह से कबूलवाओगे?
सर मैं उसे समझा नहीं पा रहा था।
मैं तो बोल देता हूं कबूल है, कबूल है, कबूल है। प्रोपेगेंडा पब्लिसिटी के बहुत करीब की बात होती है। हाँ, बस ये है कि अभी अगर तुम डिक्शनरी में प्रोपेगेंडा का अर्थ देखोगे तो वो थोड़ा सा निगेटिव आ गया है। हम्म, प्रोपेगेंडा शब्द आमतौर पर इस्तेमाल किया जाता है भ्रामक प्रचार के लिए, भ्रामक, ठीक है। लेकिन आवश्यक नहीं है कि प्रोपेगेंडा का अर्थ यही हो कि भ्रम ही फैलाया जा रहा है, ठीक है। आमतौर पर चूंकि भ्रम ही फैलाया जाता है इसलिए प्रोपेगेंडा एक गंदा शब्द हो गया है, नहीं तो प्रोपेगेंडा गंदा शब्द है नहीं अपने आप में, ठीक है। मुझे कोई आपत्ति भी नहीं है अगर कोई मुझे प्रोपेगेंडिस्ट बोले, ठीक है। मेरा और काम क्या है, प्रचार के अलावा ये संस्था कर क्या रही है, उसके लिए ज़्यादा, अ, साफ शब्द पब्लिसिटी है या रीच आउट है।
हम्म पर उसे कोई प्रोपगैंडा भी बोलना चाहता है तो मुझे कोई आपत्ति नहीं है, ठीक है। क्योंकि वास्तव में इस संस्था का और कोई काम है ही नहीं प्रचार के अलावा। हम और करते क्या हैं? दिन भर हम क्या कर रहे हैं? हम प्रचार का काम कर रहे हैं। जो लोग बैठ करके दिन भर फ़ोन कॉल कर रहे हैं, कोई 25 करता है, कोई 35, कोई 50 करता है, वो क्या कर रहे हैं? प्रचार ही तो कर रहे हैं। ये आप लोग जितनी भी donation देते हैं, 80% वो कहाँ जाती है? वो प्रचार में ही तो जाती है, बाकी 20% से सारा खर्चा पानी चलता है। तो प्रचार के अलावा हम करते क्या हैं? प्रश्न ये नहीं है कि प्रचार कर रहे हो या नहीं। अब आओ असली प्रश्न पर। प्रश्न यह है कि किसका प्रचार कर रहे हो, सच का या झूठ का? यह होना चाहिए सवाल। यह सवाल पूछा ही नहीं। बोल ऐसे दिया जैसे प्रचार करना ही अपने आप में गुनाह हो गया। प्रचार करना गुनाह हो गया। जो झूठ का प्रचार कर रहे हैं उनको लेकर के आपको कभी तकलीफ नहीं होती। लोग हमारे पास आते हैं, विज्ञापन देते आ, तो और क्या दें, घूसा है भाई। एक से एक जलील चीज का तुम्हारे पास विज्ञापन आता है, तुम्हें आज तक कभी तकलीफ नहीं हुई। और हम विज्ञापन के नाम पर भी तुमको वीडियो ही दिखाते हैं, उसकी तुमको तकलीफ हो रही है। उस विज्ञापन में क्या लिखा है? पैसा दो। हम विज्ञापन पर खर्च कर रहे हैं, दूसरे विज्ञापन से कमाते हैं, पर तुम्हारी छोटी बुद्धि को यह अंतर समझ में ही नहीं आता। आप में से कितने लोगों ने संस्था के विज्ञापन देखे हैं? हाथ उठाइएगा। कहीं ना कहीं यूट्यूब, फेसबुक, कहीं ना कहीं देखे हैं। उनमें क्या रहता है? एक वीडियो रहता है, लो देख लो ये वीडियो है। और वीडियो भी ऐसा रहता है कि आपको बहुत अच्छा लगे, बहुत प्यार भरा वीडियो होता है। और वीडियो भी ऐसा ही होता है कि उसको देखते ही तुरंत हेट आती है। हम पैसे दे दे करके हेट को आमंत्रण देते हैं। हम कहते हैं लो देखो तो सही ना, तुम्हें देखना पड़ेगा, हम पैसा खर्च करके तुमको दिखवाएँगे। दिखवाना गुनाह कैसे हो गया? दिन रात आप सौ चीजों के विज्ञापन देखते हो और वो सारी चीजें आपके लिए नुकसानदेह हैं, उनसे आपको कुछ नहीं मिलता। संस्था पाई पाई जोड़ करके आप तक ऐसी चीज पहुँचा रही है जो कम से कम हमें लगता है अपनी पूरी ईमानदारी से कि सच है। उसमें आपत्ति क्या हो गई भाई? तकलीफ क्या है? या नहीं पहुंचाए? अच्छा, आप में से कितने लोग विज्ञापन देख करके संस्था के संपर्क में आए? हाथ उठाइएगा।
ये दो तिहाई के तीन चौथाई लग रहे हैं। माने हमने ये खुद भी हाथ उठा रहे राम। माने विज्ञापन नहीं दिया होता तो आपको आचार्य प्रशांत का भी पता लगता। तो विज्ञापन देके गुनाह किया या एहसान किया? सीधे बोलिए, मैं हाँ तो विज्ञापन दे देकर हम इस समाज पर एहसान कर रहे हैं। हम आपको वो चीज दिखा रहे हैं जो आप अपने आप कभी ना खोजते ना देखने को पाते। मैंने एक बार पूछा था, गूगल में पिछली बार कब अद्वैत शब्द खोजा था या मुक्ति शब्द खोजा था? कब खोजा था? गूगल में पिछली बार समाधि कब खोजा था? और अगर ये सारे शब्द नहीं खोज रहे तो मेरे वीडियोस कभी आपको दिखाई पड़ते क्या? हमारे वीडियोस आप तक पहुंच सके उसका एक ही तरीका है, प्रचार। अब उसमें शर्मिंदा होने वाली क्या बात हो गई? उसके लिए तो आपको हमें धन्यवाद देना चाहिए। नहीं देना चाहिए क्या? नहीं देना चाहिए क्या? आप जो पैसा देते हो ना, कोई साधारण संस्था होती तो उस पैसे को खा भी सकती थी। ये जितने लोग यहां पर काम कर रहे हैं, इनमें से कोई भी न तो अशिक्षित है न किसी साधारण पृष्ठभूमि का है। यहां पर हम आईआईटी में सेशन कर रहे हैं, हमारे लिए बड़ी बात हो जाती है कि कोई आईआईटीएन है, और न जाने कितने आईआईटीएन हैं जो अपना कैरियर छोड़ करके हमारी संस्था में बैठे हुए हैं और बड़ी से बड़ी कंपनियों में काम करने वाले संस्था में आ गए हैं, और जितना उनको वहां मिलता था उसकी 10% तनख्वाह पे काम कर रहे हैं। क्यों? ताकि हम प्रचार कर सकें। यहां लोग तनख्वाहें नहीं ले रहे हैं ताकि हम प्रचार कर सकें। और ये इल्जाम है कि Propoganda हो रहा है। हाँ हो रहा है, पर तुम्हारी भलाई के लिए हो रहा है। नाम नहीं लूंगा, पर हमारे यहां पर आईटी में एक वरिष्ठ सज्जन है, एप्पल में पहले काम करते थे, तो किस स्तर पर रहे होंगे सोच लीजिए। कुछ नहीं करा, आज सुबह उनकी तनख्वाह आ रही थी, एक बहुत मामूली सा मैंने उसमें आंकड़ा जोड़ दिया। उधर से उनकी आपत्ति आ गई, बोले मुझे मालूम है संस्था का नियम है कि आचार्य जी जो कर रहे हो उसको स्वीकार कर लो, लेकिन मैं ये नहीं स्वीकार कर रहा, मैं मना कर रहा हूं, ये आया है मैं लौटा रहा हूं, और जो दिया गया है वो उनकी पुरानी तनख्वाह के एक छोटे से हिस्से से भी कम है। तो फिर मैंने उनसे आग्रह करा, मैंने कहा जो आपको मिल रहा है ना, ये जो आपको लग रहा है कि ज़्यादा हो गया, आप इसको एफडी में रख दीजिए और उस एफडी के आप ट्रस्टी बन जाइए। एक दिन ज़रूर ऐसा आएगा कि संस्था आपसे donation मांगेगी, तब आप वो हमें वापस कर दीजिएगा। हमें माने अपने आप को, संस्था के ही सदस्य हैं, तब वापस कर दीजिएगा। प्रचार सस्ता नहीं होता, जिसको कह रहे हो ना हॉ Propoganda, वो बड़ा महंगा होता है भाई, बहुत बहुत महंगा होता है।
और वो हम करते हैं। यहाँ पे भी लोग हैं जिनके घर हैं, परिवार हैं, आप लोग तो तुरंत बोल देते हैं, नहीं, मैं सच्चाई के रास्ते पे कैसे चलूँ, मेरी मजबूरियाँ हैं, लाइबिलिटीज़ हैं, मेरी माँ है और मेरे बच्चे हैं। का ये जो इधर हमारे यहाँ पे लोग हैं, ये खजूर के पेड़ से गिरे हैं, इनके माँ बाप नहीं होते, इनके बच्चे नहीं होते। नहीं, बच्चे तो चलो मान लो नहीं भी होते, पर माँ बाप तो होंगे, भाई बहन तो होंगे, और सामाजिक प्राणी हैं तो ये भी देखते हैं कि उनके बैच के लोग कितना कमा रहे हैं, ये हो रहा है, वो हो रहा है, वो भी देखते हैं ना। परफेक्ट तो कोई नहीं होता, उनके भीतर भी उठता है कि हमारे ही साथ के लोग हैं, कोई गाड़ी पे चल रहा है, कोई कुछ कर रहा है, कोई कुछ कर रहा है, हम क्या कर रहे हैं। और उस पर तुर्रा ये कि हाँ प्रोपगैंडा हम कर रहे हैं प्रोपगैंडा तो आपके लिए कर रहे हैं। फिर बोल रहा हूं, बिना शब्दों में मिलावट करे, अगर हम प्रोपगैंडा कर रहे हैं तो इस समाज पर एहसान कर रहे हैं, उसके लिए हम धन्यवाद के पात्र हैं, उलाहना के नहीं। ये आ रही है बात समझ में? हम्म रिश्ते थोड़ा देख समझ के बनाने चाहिए ना। काहे बेटा तुम हम पे हमला करोगे तो हम तुम्हें छोड़ देंगे? सच को हक नहीं है बोलने का, और झूठ छत पे चढ़ के चिल्लाएगा। इतना बता दो बस। हम सच की तरफ खड़े हैं तो मौन हो जाएं, और हमारी तरफ जो भी कीचड़ उछाली जा रही है उसको पीते जाएं। जितना हमारा जोर चलेगा, जितना हमारा बस है, हम भी बोलेंगे। लेकिन हम बोलेंगे तो बोलोगे कि बोलता है, बोलेंगे तो फिर भी तुम्हें बोलना है, तुम अपना चैनल बना लो। हम्म जो लोग मुझसे परिचित हों जरा बताइएगा, मैंने सोल शब्द का इस्तेमाल कभी भी करा है? कभी करा है? मेरे तो दो ही चीजें होती हैं जो वेदांत में, एक मन एक आत्मा। ये सोल क्या चीज होती है? और कोई बोले कि आचार्य जी की किताब पढ़ी और उसमें वो माइंड बॉडी सोल की बात कर रहे हैं, तो उसने कुछ भी पढ़ा है? है? ये तुमने किसी को किताब दी भी थी या अपना ही सवाल सामने ला रहे हो? तुम्हारी कोई है भी गर्लफ्रेंड, मतलब बैचमेट या जो भी है, है सही में? नहीं मान लिया, ठीक है। देखो रिश्ते उल्टे पुल्टे बनाओगे तो शक तो तुम पर भी होगा, तुम्ही ने तो बनाए हैं।